Hello what's up guys, today in this video we will see how to create an awesome React plus React Query project in Hindi. जी हाँ गाइस, तो आप देख सकते हो कि जिस प्रोजेक्ट की मैं बात कर रहा हूँ वो है आपका currency converter. यहाँ पे हम complete React plus React Query plus Axios की मदद से actual real time data conversion करके मैं आपको बताने वाला हूँ, ठीक है। सो इट मे पॉसिबल कि गाइस आज के दिन आ, हमारा लेट्स से वन यूएसडी डॉलर की वैल्यू क्या चल रही है, तो वो आपको लाइव रिजल्ट्स यहाँ पे देखना मिलेगा। And boom guys, see this is it. तो ये आज के दिन, आज है आपका 26 अक्टूबर 2024, तो कुछ ये रेट चल रहा है। ये अगर आप देखोगे लेट्स से वन मंथ, एक महीने के बाद या कभी भी, तब आपको ये वैल्यू जो है डिफर दिखाई देगा, बिकॉज हम रियल टाइम API के साथ खेलने वाले हैं एंड एक्चुअल डेटा का जो कन्वर्जन है वो हम यहाँ पे परफॉर्म करने वाले हैं with the help of React Query, या जिसको आप कह सकते हो टेन स्टैक क्वेरी। बिलीव में बहुत ही ज़्यादा मजा आने वाला है and TanStack Query is kind of future. अगर आप React डेवलपर हो तो आपको टेन स्टैक क्वेरी आनी चाहिए, मुझे तो ऐसा लगता है, क्योंकि fetching, data fetching को इस, इन्होंने इतना सिंपल कर दिया आप सोच ही नहीं सकते। So if you really don't know what is React Query और TanStack Query, then don't worry, I have already completed my React version series, version 19 का सीरीज, एंड साथ ही साथ उसी में मैंने ये जो टेन स्टैक क्वेरी की जो सीरीज है उसको भी कंप्लीट कर दी है। Pagination, infinite scrolling, mutation, use query and all those thing सब हम देख चुके हैं। बहुत मजा आएगा, इनको जरूर चेकआउट कीजिएगा। So guys, this is our project and आज इस वीडियो में हम इसको कंप्लीट बिल्कुल फ्रॉम स्क्रैच से इसको कंप्लीट करने वाले हैं एंड बिलीव में आपको बहुत कुछ सीखने मिलेगा। तो जल्दी से मैं ये बता देता हूँ कि इस प्रोजेक्ट में आखिरकार है क्या क्या चीज़। Let's go with first user interface and then हम इस पे देखते हैं। सो, आप एक देख सकते हो वी हैव वन बॉक्स, ठीक है, जिसको मैंने uh, इस रेड स्क्वायर से मार्क करके रखा, basically border. Then we have this particular text currency converter, एक एच आपको एक बेसिकली एक हॉरिजॉन्टल लाइन दिखाई दे रहा है। Then we have nothing but one input field. Then guys आप देख सकते हो side by side we have two select options वाले फील्ड्स। इसमें आप मल्टीपल ऑप्शन सेलेक्ट कर सकते हो कि यूएसडी टू इंडियन करना है कि Indian to USD, American dollar है, यूरोज है, बहुत सारे हैं, आपकी मर्जी, जितना वर्ल्ड में जितने करेंसी सब आप यहाँ पे पुट कर सकते हो। Then we have one button and then at the end we have one result and again one more H one, basically हमारा हॉरिजॉन्टल लाइन, ठीक है। सो कहीं ना कहीं इसका जो आप अगर मैं बताऊं यूजर इंटरफेस जो यूआई है वो बहुत ही ज़्यादा सिंपल है एंड I will say कि जिनको भी एच टी एम एल या सी एस एस आता है for them it's piece of cake, for them it's like a बच्चों का खेल, ठीक है, ईजी है। बट वही हम कन्वर्जन कैसे करें, इसमें React का क्या काम है? React का काम मैं अब आपको बताता हूँ, the power of your React, ठीक है। यहाँ पे तो React का सबसे पहले तो ये कि यूज़र जब भी यहाँ पे कुछ टाइप कर रहा है उसकी वैल्यू को मैं गेट कैसे करूँ।
Second we have this option and then again we have this one more options. तो ये जो दो ऑप्शन है, मुझे कैसे पता चला कि यूज़र किस करेंसी को किस करेंसी में कन्वर्ट करना चाहता है, तो बेसिकली मुझे इसका डेटा कैसे मिलेगा एंड उसको मैं कहाँ पे स्टोर करूँगा, तो वो आपका React का काम है। Then again we have this particular button, इस बटन पे जब मैं क्लिक करूँगा तो तभी मुझे डेटा को फेच करना है, उससे पहले नहीं करना है, because in React Query data हम बाय डिफॉल्ट फेच कर रहे होते हैं। तो अगर वो बाय डिफॉल्ट फेच होता गया जब तक यूजर चेंज कर रहा है, तो guys we have limitation with our free API की, क्योंकि API कोई आपको फ्री में क्यों देगा? मैं फ्री में वीडियो बना रहा हूँ, इसका मतलब ये नहीं दुनिया बनाती हूँ, दुनिया लाखों चार्ज करते हैं। So you need to respect कि किसको लाइक uh, हमें सपोर्ट करना है किसको नहीं, एंड ऑल those things, ठीक है। तो React का काम ये है कि जब इस बटन पे क्लिक करेगा, आ, हम करेंगे, एक फंक्शन कॉल करो एंड उस फंक्शन में ये सब डिफाइन करो कि इन सब का डेटा मिला के उस API को कॉल करना, उस API में जाके वो फंक्शंस या functionality to get the conversion वाला डेटा उसको फाइंड आउट करके हमें वापस रिटर्न कर दो, एंड जो डेटा हमें मिलेगा उसको फिर हमें यहाँ पे डिस्प्ले कराना है। तो यहाँ पे आपका React का काम है इतना कुछ, ठीक है। मैं बोलूँगा this is again for beginners, beginners ये कर सकते हैं, एंड काइंड ऑफ इंटरमीडिएट के लिए थोड़ा सा, थोड़ा सा टेन परसेंट उनके लिए बस, but for beginners I guess ये अच्छा है यार, इतना भी अगर आप खुद से कर पा रहे हो। एंड रही बात अब यहाँ पे React Query का क्या काम है, what is the use of React Query in this project. तो सबसे पहले जब भी आप कोई भी डेटा यहाँ पे पुट करते हो, ठीक है, फिर किस, uh, किसमें चेंज करना है, आई I mean mean, किस करेंसी को किसमें चेंज करना है, जब ये आप सब डिफाइन कर दे रहे हो तो वो सारा का सारा डेटा गाइस आपको कहाँ देना पड़ेगा, इन your React Query. आपको React Query को पास करना है, वहाँ पे आपको Axios की मदद से you know guys क्या करना होगा, वो API को कॉल करना है एंड उस API में इसका डेटा, इसका डेटा, इसका डेटा, सब डेटा यहाँ पे पास करके आपको एक फाइनल रिजल्ट वो देगा जो आप यहाँ पे डिस्प्ले करा सकते हो। तो इस तरीके से आपका सिंपल HTML CSS जो कि इन React आपका JSX कहलाता है। Then React का क्या काम है एंड then React Query का इसमें क्या काम है मैंने आपको बता दी। एरर, और हाँ एक और इंपॉर्टेंट चीज़ क्यों React Query, because इसमें error handling and then loading state and all those thing, mutations, ये सारी चीज़ें बाय डिफॉल्ट ऑटोमेटिक हो जाता है, हमें कुछ करने की नीड ही नहीं है। तो ये भी इसका एक एडवांटेज है, ठीक है। तो यही सेम प्रोजेक्ट मैं आपको बताना चाहूँगा कि मैंने I guess दो या तीन दिन पहले भी बनाया है। अगर आप देख सको तो यहाँ पे आप यहाँ पे बहुत क्लियरली देख सकते हो currency converter app, but मैंने प्योर React एंड Axios की मदद से बनाई थी। बट मैंने सोचा React Query बहुत इंपॉर्टेंट है, तो इसी प्रोजेक्ट को अब आप React Query की मदद से कैसे क्रिएट कर सकते हो वो अब हम बिना किसी देरी के इसको स्टार्ट करने वाले हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल अभी मैंने जितना आपके साथ शेयर किया, अगर आपको पसंद आ रहा है प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, दोस्तों के साथ भर भर के शेयर कमेंट कीजिए are you excited और not, and then finally इस वीडियो का एंड तक जरूर दिखेगा क्योंकि आपको बहुत कुछ सीखने मिला है। And we are very close to seven lakh subscriber, and अभी तक अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ कर दीजिएगा, ठीक है। इसका सोर्स कोड एंड जो भी notes and those all things मैं बिल्कुल फ्री में प्रोवाइड करने वाला हूँ।
एंड अगर आपको मेरे एंटायर यूट्यूब वीडियोस का सोर्स कोड चाहिए होगा then it's only for two forty nine rupees, जिसमें ना तो आपको एक सबवे मिलेगा ना आपको कुछ मिलने वाला, बट आपकी पूरी करियर बदल सकती है अगर वो कंप्लीट अगर आप बाय करते हो सिर्फ टू फोर्टी नाइन रुपीज़, ठीक है। ऑलराइट, सो, uh, गाइस आप देख सकते हो कि मैं अपने वी एस कोड एडिटर पे आता हूँ। ऑलराइट गाइस, तो आप देख सकते हो कि मैं अपने वी एस कोड एडिटर पे आ चुका हूँ। यहाँ पे आना है, we need to install React, Axios and your React, uh, TanStack Query basically. लेकिन सबसे पहले we need to install Vite, ठीक है, आई मीन वीट के थ्रू हमें करना है, राइट। तो N P M, uh, not install, we need to write N P M create, ठीक है, uh, वीट एंड then आप लिख सकते हो एट द रेट लेटेस्ट। अगर आप इतना लिखते हो तो आपको कुछ इस तरीके से दिखाई दे रहा है। आपका प्रोजेक्ट का नाम है पूछ रहे हैं, मैं लिख देता हूँ React Query अंडरस्कोर प्रोजेक्ट, ठीक है। मैं React Query underscore project, uh, React Query app कर देता हूँ, चलो ठीक है। We need और React, we need और जावास्क्रिप्ट, that's it. मैं इस प्रोजेक्ट के अंदर जाता हूँ एंड, uh, ठीक है, मैं इस प्रोजेक्ट के अंदर चला गया। अब मुझे N P M and then install करना पड़ेगा, क्योंकि जितने भी हमारे पैकेजेस है मुझे उसको इंस्टॉल करनी ज़रूरी है। एंड साथ ही साथ वी नीड, uh, मैं चलता हूँ टेन स्टैक क्वेरी, है ना, इसको मैं ओवरव्यू पे जाता हूँ। वी हैव अ इंस्टॉलेशन वाला पार्ट ओवर हियर एंड आप देख सकते हो कि कुछ एन पी एम इंस्टॉल इस तरीके से आपको इसको कॉपी करनी पड़ती है, तो मैं इसको कॉपी कर रहा हूँ। अब यहाँ पे बहुत क्लियरली देख सकते हो एन पी एम के through P N P M yarn and then burn. तो मैंने ऑलरेडी आपको बर्न के बारे में बताया, इट्स ऑसम, बट अभी एकदम सिंपल रखते हैं। यहाँ पे मैं चलता हूँ, आप देख सकते हो N P M install TanStack Query, इसको भी मैं जा रहा हूँ एंड साथ ही साथ Axios का एन पी एम, मतलब ये सब easy N P M install Axios लिखना है, बट मैं जानबूझ के दिखा रहा हूँ आप लोगों को कि भाई क्या होता है, ये कैसे इंस्टॉल करना है। N P M install Axios, so just copy and then paste. तो आप देख सकते हो कि हमने React को इंस्टॉल कर ली, हमने टेन स्टैक क्वेरी को इंस्टॉल कर ली and then we also install Axios in our project. So N P M run and then dev, ठीक है, इतना आप कर दीजिए, दिस इज इट। तो 5174 पे ये रन कर रहा है बिकॉज एक प्रोजेक्ट है यहाँ पे जो 5173 पे, एल्स आपका तो बाय डिफॉल्ट तो सेवन, uh, 5173 पे ही कर रहा होगा। एंड यार दिस इज इट। सो हमारा ये जो प्रोजेक्ट है वो बिल्ड हो गया यहाँ पे, ठीक है, ऑल राइट, ठीक है। अब सबसे पहले लेट्स डू वन थिंग, मैं आपको पैकेज डॉट जेसन फाइल दिखा देता हूँ कि मेरा ये जो डिपेंडेंसी क्या है। टेन स्टैक क्वेरी आप देख सकते हो, we have Axios React and then React DOM, ठीक है। दो मैंने आपको ऑलरेडी React वर्जन 19 का जो ट्यूटोरियल है वो बताया है, जस्ट ये एक वीडियो है, इसको आप चेकआउट कर सकते हो, दिस वन, कि आप वर्जन 19 में कैसे उसको इंस्टॉल कर सकते हो। फिलहाल अभी वो आरसी स्टेज पे है, ठीक है। ऑलराइट, सो इतना मेरा काम हो गया है। एक काम करते हैं, let's go with our, uh, app dot J S X file. इस सबको मारो गोली, मुझे इनकी नीड नहीं है, इसकी भी फिलहाल कोई नीड नहीं है। यहाँ पे आप सिंपल लिख दो गाइस इस तरीके से const, uh, we have a app, and I know ये बहुत छोटा लग रहा है आपको, बट डोंट वरी, मैं जल्दी से इसको जूम कर दूंगा, कोई बड़ी बात नहीं है। एंड देन रिटर्न, ठीक है, यहाँ पे आपको लिखना होगा रिटर्न, हेलो करेंसी, ठीक है, आप कुछ भी लिख सकते हो, ऐसा कुछ नहीं है। हेलो करेंसी एंड ऑब्वियसली ये रेंडर तब तक नहीं होगा जब तक आप इसको एक्सपोर्ट नहीं करते हो। एंड इन our case हम इसको डिफ़ॉल्ट एक्सपोर्ट करें जो कि बाय डिफ़ॉल्ट हमारे मेन डॉट जेएसएक्स पे हमें मिलने वाला है। तो एक बार बस रिफ्रेश कर दो, हेलो करेंसी आपको मिल गया, ठीक है। तो वो ब्लैक कलर का बैकग्राउंड एंड then ये हेलो करेंसी मुझे सेंटर में दिखाई दे रहा है। उसके पीछे का रीज़न ये है गाइस कि बाय डिफ़ॉल्ट यहाँ पे अगर आप देखोगे we have a app dot C S X file, इसको मैं कंप्लीटली डिलीट कर रहा हूँ। We have a index dot C S S file, इसको भी मैं कंप्लीटली डिलीट कर रहा हूँ। एंड बताना चाहूँगा मेरे पास पहले से ही सी एस एस का जो कोड है वो अवेलेबल है। It's hardly seventy line of seventy nine line of codes, तो कोई बड़ी बात नहीं because it's super easy, ठीक है। मैं फिर भी एक बार आप लोगों को इस तरीके से स्क्रॉल करके दिखा देता हूँ, आप इसको पॉज कीजिए एंड खुद से समझने की कोशिश कीजिए क्योंकि बहुत ईजी है ये, है ना। सो या दिस इज इट. तो इतना ही है गाइस आपका सी एस एस का पार्ट। एंड आई होप मैंने अभी जो स्क्रॉल किया, या तो आप इसको स्लो या तो पॉज करके खुद से एक बार इसको चेकआउट कर सकते हो, ठीक है। ऑलराइट, ये मैं कंट्रोल एस सेव कर देता हूँ। ऐप डॉट सी एस एक्स में तो कुछ नहीं चाहिए मुझे, तो मेरा काम हो गया, इसकी भी मेरी इसकी भी कोई मुझे नीड नहीं है। ऑलराइट, नाउ सबसे पहले जो भी डेटा हम यहाँ पे चेंज कर रहे हैं वो रियल टाइम डेटा हम चेंज कर रहे हैं, ठीक है। तो उसके लिए we need an A P I. So we have something called exchange rate A P I dot com. यहाँ पे गेट अ फ्री की में आपको क्लिक करना है। By basically you need to put your email address first, log in कीजिए, गेट अ फ्री की पे आप जाइएगा तो आपको यहाँ पे आपका की दिखाई देगा। एंड मैं ऑलरेडी इसको इंस्टॉल कर चुका हूँ, कोई प्रमोशन नहीं है। एंड आपको लिमिट मिलता है कि कितना आप इसको कर सकते हो। तो this is my A P I key, इसको मैं कॉपी कर रहा हूँ एंड मैं यहाँ पे आता हूँ एंड सब एंड फिलहाल के लिए मैं यहाँ पे पेस्ट करके छोड़ दे रहा हूँ, ठीक है ना। सबसे पहले guys what we need, what we need, we need one store ताकि हम उसमें Axios का कोड लिख सके, ठीक है। मैं देखता हूँ इसको थोड़ा सा मैं जूम या, ठीक है। यहाँ पे आप देख सकते हो सोर्स पे मुझे आना है, ठीक है। एक न्यू फोल्डर क्रिएट करना है जिसका नाम होगा API, उसके अंदर जाना है, एक न्यू फाइल क्रिएट करना होगा जिसमें आप लिख दो post A P I dot J S X. एक कन्वेंशन है जो हम चल, च, चलाते आ रहे हैं। तो सबसे पहले we need to create an instance of our of an Axios. So कैसे करेंगे देखो guys, let's go with not in capital letter but small पे Axios लिखना है। सॉरी, नॉट ओनली Axios, इसके अंदर एक मेथड है जिसका नाम है Axios डॉट क्रिएट एंड यहाँ पे we need to pass an object and उसमें एक की uh, है जिसका नाम है बेस यूआरएल, ठीक है, कुछ इस तरीके से। ऑलराइट, ठीक है, इतना मेरा काम हो गया। इस बेस यूआरएल पे मेरा ये जो यूआरएल है इसको मुझे कॉपी करनी है एंड मुझे यहाँ पे पेस्ट कर देना है, ठीक है। This is it. Now this is this becomes my base URL and इसको अब मैं API नाम का जो एक वेरिएबल है, कांस्टेंट वेरिएबल, वहाँ पे मैं इसको स्टोर कर रहा हूँ। एंड साथ ही साथ डायरेक्टली आप मुझे ये जो Axios है इसको मुझे इंपोर्ट भी तो करना पड़ेगा फ्रॉम our Axios, ठीक है, इस तरीके से। दिस इज इट. तो now this is my API, ठीक है। इसके अंदर Axios के जितने भी बिल्ट इन मेथड्स या properties and all those things है वो आप बहुत ईजिली API की मदद से हम उसको एक्सेस कर सकते हैं। To get the current exchange रेट, ठीक है, कुछ भी आप लिख दो इस तरीके से। ऑलराइट, ठीक है, एक्सचेंज है ना, परफेक्ट। तो गाइस अगर आपको कोई भी डेटा को गेट करना हो, we have four H T T P methods in general, that is your get, post, put या patch for update and then delete, ठीक है। तो फिलहाल मुझे डेटा को रीड करना है, मुझे डेटा चाहिए। So for that we will go with the H T T P get method. तो एक्सपोर्ट एंड डेटा ऑब्वियसली हमें ये फंक्शन है जो हमें एक्सेस करना है बाद में, so that's why export const, let's go with currency, currency converter, ठीक है, यहाँ पे मैं चलता कन्वर्टर। तो सिंपल मैं अब इसके अंदर चलना चाहूँगा और हमारा जो फंक्शन है वो रेडी है। Now what we need to do guys, हम क्या करेंगे, डायरेक्टली हम रिटर्न कर सकते थे, बट यहाँ पे मैं एक चीज़ आपको बताना चाहूँगा, and that is we have a A P I dot get, and यहाँ पे अब आपको वो जो रूट uh, है वो पास करना पड़ेगा, ठीक है। तो मैं आपको बताना चाहता हूँ, so this is the base U R L and this is the left over U R L, ठीक है। कहने का मतलब ये है कि अगर ये बेस इस तरीके से है एंड ये जो आ, उसके बाद का जो ये यू आर एल है वो कुछ ऐसा है कुछ, तो ये एक्चुअल में ये अगर आप करते हो ना, अगर इस यू आर एल को अगर आप कभी भी कॉल करोगे जिसमें ये फ्रॉम करेंसी मतलब किस करेंसी से टू करेंसी, कौन से करेंसी में एंड कितने अमाउंट को आपको कन्वर्ट करना है, मैं आपको बताता हूँ। Amount from and then to, हाँ ध्यान से देखिएगा ये क्या है। This is our amount, let's say ten U S D dollar, this is our amount. What is this from currency? तो यूजर क्या चाहता है, यूरोपियन पैसा, बेसिकली टेन यूएसडी डॉलर है या यूरो है या इंडियन है या German, basic not German, Great Britain या ऑस्ट्रेलियन डॉलर है, मेरे को मेरा ये यूएसडी। सो फ्रॉम करेंसी में we have this USD to currency, किस करेंसी में कन्वर्ट करना है, and that is this part. क्या आपको इंडियन करेंसी में करना है, क्या अमेरिकन, क्या यूरो, क्या ग्रेट ब्रिटेन, क्या ऑस्ट्रेलियन, इस तरीके से। So amount from which currency to which currency वो आपको यहाँ पे पास करना पड़ता है। एंड ऑब्वियसली जब भी आप Axios या कोई भी API को हिट करते हो या कॉल करते हो, दे रिटर्न प्रोमिसेस, ठीक है। तो उसको हैंडल करने के लिए we have a promises, but उसको और बेटर तरीके से हैंडल करने के लिए we have something called async await. So we need to make our function async await. कैसे करते हैं, async, and then we need to wait जब तक वो हमें कन्वर्जन करके डेटा दे रहा है, एंड जैसे ही दे देता है तो उसको मैं रेस्पॉन्स करके एक जो मेरा कांस्टेंट वेरिएबल है वहाँ पे मैं उसको स्टोर कर दूंगा। ऑलराइट, अब वन थिंग आपको मेक श्योर करना है एंड that is कि ये जो डेटा है from to currency and then amount, obviously ये हम यहाँ पे डायरेक्टली यूज़ तो नहीं कर सकते क्योंकि मैं इस पर्टिकुलर एप्लीकेशन में कहाँ से ये जो तीन वेरिएबल है उसकी वैल्यू मैं कहाँ से यहाँ पे लेके आऊँ, तो we need to get this variables की वैल्यू, राइट। तो मैं अब ये एज्यूम कर रहा हूँ जब भी कोई इस बटन पे क्लिक करेगा तब वो अमाउंट क्या था, कितना है, बेसिकली किस करेंसी से किस करेंसी में कन्वर्जन उसको कराना है, वो सारा डेटा मैं तब पास करूँगा एज एन आर्गूमेंट। बट फिलहाल मैं as an, as a parameter उसको एक्सेप्ट करने वाला हूँ यहाँ पे, that is from currency to currency and then we have this amount. This is it, simple. जब भी आप फंक्शन को डिफाइन कर रहे हो that time अगर आप पैरेंथेसिस के अंदर जो भी वेरिएबल लिख रहे हो they are known as parameters, ठीक है। अब ये जो रेस्पॉन्स है फिलहाल के लिए मैं console dot log and res करके छोड़ देता हूँ, दिस इज इट, ठीक है। तो अभी हम इसको इतना करके छोड़ देते हैं, हमारा Axios का पार्ट कंप्लीट हो चुका है, ठीक है। Now what we need to do, तो अब हम जल्दी से काम करते हैं कि हम हमारा जो यूजर इंटरफेस है उसको क्रिएट करते हैं and then with the help of React Query हम डेटा को गेट करने की कोशिश करेंगे, ठीक है। तो आ, बहुत ईजी है। तो गाइस यहाँ पे let's go with our section, ठीक है। इस सेक्शन में मैं आपको बताना चाहूँगा we have a class name of currency converter. अब उसके अंदर भी वी हैव अ डिव, ठीक है। उस डिव को मैं और एक और क्लास दे रहा हूँ that is currency div. अब उसके अंदर we have a H one and then we have a H R, simple, like इसमें कोई बड़ी बात नहीं है। We have a H one and then we have this H R. अब उसके अंदर मैं आपको हज़ार बार दिखा चुका हूँ एंड that is, देखो इतना मेरा बन के रेडी है and that is not this part, this part कि ये जो पर्टिकुलर पार्ट है, एक इनपुट फील्ड, दो सेलेक्ट ऑप्शन एंड then एक बटन, ठीक है, सिंपल। सो, uh, ठीक इसके अंदर मैं चलूँगा। Now we need to create that input field, so we have a div, we have a label, ठीक है, and H T M L label for के भी नीड नहीं है, ठीक है, रहने दो, मैं डायरेक्टली इसके अंदर इसको लिखने वाला हूँ। Let's go with amount and ठीक इसके अंदर का इस हमारा जो इनपुट फील्ड है उसको मैं टाइप करने वाला हूँ एंड फिलहाल के लिए इतना मैं छोड़ देता हूँ। अगर इतना भी मैं करता हूँ तो कुछ आपको इस तरीके से दिखाई दे रहा है। Now we need this two select options जिसके अंदर मल्टीपल ऑप्शंस है, राइट। तो फ्रॉम एंड देन टू, तो मैं क्या करूँगा, ये जो आपका डिव है, ठीक इसके नीचे अब हम चलते हैं। तो let's go with one more section, क्योंकि मुझे उनको साइड बाय साइड करना है एंड मैं डिस्प्ले फ्लेक्स यूज़ करना चाहता हूँ। दैट्स वाई मैं एक न्यू पेरेंट यहाँ पे क्रिएट uh, कर रहा हूँ and we have a currency selector, ठीक है, ऑलराइट, ठीक है। अब इसके अंदर मैं चलना चाहूँगा, we have, okay, we have a label again here also. So label के लिए मैं चलता हूँ, लेबल में कुछ नहीं, we have a from and then इसके अंदर वी हैव अ सिलेक्ट का ऑप्शन, सेलेक्ट का ऑप्शन, दिस इज इट। बताना चाहूँगा नेम एंड आईडी फिलहाल हमें इनकी कोई नीड नहीं है। इस सिलेक्ट के ऑप्शन में चलना चाहूँगा and then we have a multiple options. तो अब ऑप्शंस के लिए आप बहुत सारी चीज़ें कर सकते हो, लेकिन इफ़ यू रिमेंबर, अगर आपने ये मेरा वीडियो देखा होगा जहाँ पे नॉर्मल तरीके से जो मैंने करके बताया था, यहाँ पे मैंने बताया था एक शॉर्टकट मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ कि अगर मल्टीपल ऑप्शंस है एंड उसको गाइस आपको हर बार क्या करना पड़ता है, वी नीड टू राइट इस तरीके से options value and then suppose USD इधर, तो वही सेम यूएसडी इधर आपको लिखना पड़ता है। लेट से अगर ये दस ऑप्शंस होते हैं आपके पास, तो आप क्या करते, कुछ इस तरीके से आप दस बार करते कि नहीं, सच बताऊँ आपको कुछ इस तरीके से करना पड़ता, बट ये हेक्टिक है ना। And we all know React बोलता है कि थिंक एज अ कंपोनेंट और do not repeat yourself वाला फंडा को अपनाओ। तो हम क्या करेंगे, एक फिलहाल चलो ठीक है, एक को मैं रखता हूँ अभी के लिए। अब उस एक को मैं दस बना सकता हूँ बहुत ईजीली। मैं, मुझे मालूम है कि मुझे क्या क्या चाहिए, मुझे मेरे सेलेक्ट ऑप्शन जो बेसिकली हमारा सेलेक्ट बॉक्स उस पर मुझे कौन कौन से डेटा चाहिए। मुझे चाहिए U S D, euro, Indian rupees, ये जो भी ग्रेट ब्रिटेन बेसिकली, मैं भूल गया वहाँ पे पाउंड बोलता है गेस, या इंग्लैंड में पाउंड, एंड then हमारा ऑस्ट्रेलियन डॉलर। तो ये जो पर्टिकुलर पार्ट है फिलहाल अभी मैं डायरेक्टली ना अब इसको मैप मेथड चलाऊंगा इस पर, ठीक है, मैप मेथड। बट हम कहाँ हैं, we are in J S X. J S X की दुनिया के अंदर मैं डायरेक्टली जावास्क्रिप्ट यूज़ नहीं कर सकता। So to use JavaScript we need to use the curly braces, ठीक है। So at least this is the beauty कि कैसे हम कहने को तो ये तो यार एक एच टी एम एल ही तो है, बट एच टी एम एल में तो ये मैं नहीं कर सकता कर्ली ब्रेसेस की मदद से जावास्क्रिप्ट की दुनिया में घुस जाना है ना। तो मैं इसको मैप मेथड लगाऊंगा एंड अब मैं यहाँ पे करेंसी आप इसको समझ लो इस तरीके से, एंड यहाँ पे ये जो पार्ट है उसको मैं रिटर्न कर दूंगा, रिटर्न, एंड ये जो, ये जो दिख रहा है इसको हटा के यहाँ पे मैं पेस्ट कर दूंगा। This is it, alright. Now ये जो पर्टिकुलर ऑप्शन आपको दिखाई दे रहा है, आ, सबसे पहले तो ये जो दिख रहा है इस रेड वेब लाइन, ये बेसिकली बोल रहा है कि भाई की यहाँ पे मिसिंग है। सो की मैं रख देता हूँ करेंसी, क्योंकि की यूनिक होना चाहिए एंड मुझे मालूम है मेरी हर एक वैल्यू यूनिक होने वाली है, तो मैं इंडेक्स के बदले डायरेक्टली ये वैल्यू पुट कर सकता हूँ। एंड यहाँ पे ये जो वैल्यू है इसको आप मैं गाइस टेम्पलेट लिटरल्स की, आ, की मदद से, ओके टेम्पलेट लिटरल्स की भी जरूरत नहीं है, डायरेक्टली मैं करेंसी पास कर दूंगा। एंड इस जगह पे भी डायरेक्टली जो भी मेरा करेंसी होगा वो मैं पास, कितनी ईजी हो गया मेरा काम। अब कल के दिन गाइस यहाँ पे सौ भी आ गए ना कि अब आपको सौ ऑप्शंस दिखाने, तो मेरा, मुझे कुछ नहीं करना, खाली मुझे इस एरे पे वो उसको एज एन एलिमेंट की तरह बस ऐड करते जाना है। अब अगर मैं यहाँ पे चलता हूँ एंड दिखाता हूँ एंड बूम गाइस सी, ये देखिए कितना ऑसम ये हमें लग रहा है, राइट। सो सेम यही जो पार्ट है label, I will copy this one, यहाँ पे मैं चलूँगा एंड then paste कर दूंगा, ठीक है। तो फिलहाल के लिए इसको मैं यहाँ पे एंड यहाँ पे इस तरीके से रख देता हूँ, ठीक है, कुछ इस तरीके से, या दिस इज इट, इतना मेरा काम हो गया। तो सेम यहाँ पे भी वही है एंड या आप देख सकते हो कुछ इस तरीके से दिखाई दे रहा है। And for the time being, for the very first time it must be ये वाला पार्ट, सो आई एन आर, यहाँ पे आइए एक बार रिफ्रेश कर दीजिए। सो या we have this part and then we have this particular part. तो ये है ना कितना ज़्यादा awesome. So we are left with this particular button. तो, uh, लेवल के नीचे मैं चलता हूँ एंड देन इस सेक्शन के नीचे। सो गाइस यहाँ पे हम क्या करेंगे, we have a button and, uh, यहाँ पे फिलहाल के लिए मैं लिख देता हूँ, क्या लिखा वैसे, कन्वर्ट, ठीक है। सो कन्वर्ट में लिख दे रहा हूँ। अब ऑल राइट, ठीक है, यहाँ पे मैं आपको एक चीज़ बताता हूँ, ये हार्ड कोड लिखने से बेटर क्यों, क्योंकि इफ़ यू रिमेंबर अगर मैं थोड़ी देर के लिए इसको करता हूँ तो देखो कन्वर्टिंग लिख के आता है एंड देन कन्वर्ट आ रहा है, तो वो हम कैसे करें, ये सब डायनेमिक हो रहा है, राइट। सो मैं ये एज्यूम कर रहा हूँ कि जब तक मेरा ये डेटा लोड हो रहा है तब तक आप इसमें कन्वर्टिंग दिखाओ, एल्स वंस लोड हो जाता है देन कन्वर्ट दिखाओ, सिंपल। ये फंडा मैं यहाँ पे अपना रहा हूँ। एंड बाय द वे ये जो लोडिंग वाला जो पार्ट है मैं बताना चाहूँगा इज लोडिंग, क्योंकि मैं डायरेक्टली ना कोई स्टेट वेरिएबल इसके लिए लेने वाला नहीं हूँ। React Query जो हमें प्रोवाइड करता है मैं डायरेक्टली उसका यूज़ करने वाला हूँ। एंड ये जो कन्वर्ट है कोई वेरिएबल नहीं है, एक स्ट्रिंग है, डेट्स वाई आपको डबल कोट्स के अंदर लिखना पड़ेगा। एंड साथ ही साथ यही सेम फंडा मैं यहाँ पे भी कर सकता हूँ ना, if you remember और not I don't know, but यहाँ पे अगर आप ध्यान से देखोगे for the very first time मैं इसको क्लिक नहीं कर सकता बिकॉज ये डिसेबल्ड है। हाँ, हवर इफेक्ट मैंने रखा एक अलग बात है, बट ये डिसेबल मैंने करके रखा है कि जब तक कोई अमाउंट जीरो या उस आई मीन जीरो से बड़ा नहीं होता, देखो ये है एक्चुअल द मोमेंट जीरो ये वापस चला गया। तो वो कैसे हो रहा है, देखो वो डिसेबल की प्रॉपर्टी है जहाँ पे इज लोडिंग एंड या तो ये या तो अगर आ, हमारी जो अमाउंट है if it's less than और इक्वल टू जीरो, या तो जीरो के बराबर या जीरो से कम हो, तो गाइस हम ये जो पर्टिकुलर पार्ट है बेसिकली बटन को हम डिसेबल ही रखेंगे, सिंपल, ठीक है। अब आपके माइंड में आ सकता है कि ये इज लोडिंग मुझे कहाँ से मिल रहा है, एंड साथ ही साथ what about this amount variable, अब ये कहाँ से आ गया। तो ये सब कुछ मैं अब आपको बताता हूँ। सो, अब फाइनली वो घड़ी आ गई है जहाँ पे अब हम React एंड React Query का यूज़ करने वाले हैं। हालांकि हम ऑलरेडी React यूज़ कर चुके हैं यहाँ पे, ये सब कुछ ये React ही तो है, राइट। सो देखिए ध्यान से, हम एकदम यहाँ पे चलेंगे। सबसे पहले तो एक चीज़ आपको ध्यान रखना है, डैट इज़ ये from to and then amount, ये मुझे ऑल राइट, ये मुझे कहाँ से मिल रहा है, राइट। तो ऑब्वियसली उसके लिए we need to create a state variable. So guys finally वो घड़ी आ गई जहाँ पे हम हमारा जो स्टेट वेरिएबल वो क्रिएट करेंगे। सबसे पहले we have this amount and then we have this set amount, basically updated function, and use state में मैंने इसकी जो इनिशियल वैल्यू वो जीरो रखी है। फिर वहीं we have to write, basically we need to get a from currency की भी वैल्यू, सो दैट्स वाई उसके लिए भी हमने एक स्टेट वेरिएबल बनाई। एंड बाय डिफॉल्ट जो फ्रॉम करेंसी उसमें मैंने यूएसडी को डिफॉल्ट वैल्यू रखा हुआ है। Then we also need a to currency की वैल्यू, तो to currency set to currency, and इसमें मैंने इंडियन रुपीज जो है उसको सेट डिफॉल्ट करके रखा हुआ है। अब इसको मैं control and then, uh, space press करूंगा तो मैं डायरेक्टली ऊपर इसको इंपोर्ट कर सकता हूँ। सो अमाउंट तो मैं ऑलरेडी यूज़ कर चुका हूँ, डेट्स वाई मुझे इसमें कोई एरर या कोई भी वार्निंग थ्रो नहीं कर रहा है। बट रिमेनिंग ये सारी चीज़ों को मुझे करना होगा वन बाय वन यूज़, ताकि ये मुझे इस तरीके से दिखाई ना दे। ऑलराइट, ठीक है।
ये मेरा काम हो गया। Now let's do one thing and that is कि यूज़र अगर कुछ भी यहाँ पे टाइप करता है, ठीक है, इस पर्टिकुलर जगह पे, तो हमें उसकी वैल्यू को गेट करना होगा एंड हमारा जो स्टेट वेरिएबल है अमाउंट उस पर उसको स्टोर करना होगा। बहुत ईजी है। So what we will do, we will go with value. यहाँ पे simple I will go with amount and अब यूज़र अगर कुछ भी चेंज कर रहा है तो मुझे इस अमाउंट की वैल्यू को डायनेमिकली अपडेट भी करना ज़रूरी है, ठीक है। मैं ऑलरेडी ये जो हमारा वर्ल्ड बेस्ट React वर्जन 19 की सीरीज़ है इसमें बता चुका हूँ। मैं आप देख सकते हो यहाँ पे React का दो आज से चार साल पहले भी मैंने कंप्लीट कर ही दिया था एंड React का फुल कोर्स देखना हो तो इसको भी आप चेकआउट कर सकते हो। ये बहुत ईजी पार्ट है जहाँ पे वैल्यू तो लिखा लिखा आपने, अब आपको लिखना होगा on change and here we will pass the call back function, जहाँ पे हमें बाय डिफॉल्ट एक इवेंट ऑब्जेक्ट मिलता है। सो सेट अमाउंट, ठीक है, यहाँ पे event dot we have a target dot we have a value, तो not validate we have a value. तो इतना लिखने से अब यूजर जो भी लिख रहा है उसकी वैल्यू मेरे को अमाउंट करके जो ये मेरा स्टेट वेरिएबल है वहाँ पे मुझे मिल जाएगा। सो now ये मेरा set. Now what about this from currency and then set from currency. So अब हम चलते हैं हमारे सिलेक्ट बॉक्स पे। बहुतों के आ, मन में एक डाउट ये होता है कि यहाँ पे इतने सारे ऑप्शंस है, यूज़र ने सपोज इंडिया सेलेक्ट की तो हमें कैसे पता चलेगा कि यूज़र ने किसको सेलेक्ट किया है, राइट right, ऑब्वियसली आपके माइंड में ये डाउट आ सकता है, बट बिलीव मी ये भी बहुत सिंपल है। That is जो मैंने यहाँ पे किया था सेम वही मुझे यहाँ पे करना है। सिलेक्ट में जाके आपको value and that is nothing but your from currency, ठीक है, and we have on change here also and basically user ने किस ऑप्शंस की फील्ड को सिलेक्ट किया उसको मैं यहाँ पे अगेन सेम वही जो हमने अपनाया उसकी मदद से गेट कर सकता हूँ। Set from currency event dot we have a target dot we have a value. So that's why no matter what ये जो वैल्यू एट्रीब्यूट इसका होना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है, because of this value attribute इसकी जो भी वैल्यू हम जब भी सिलेक्ट कर रहे हैं तो वो यहाँ पे जाके अपडेट हो जाता है एंड वो हमारे फ्रॉम करेंसी में जाके स्टोर्ड हो जाती है। बेसिकली इसकी वो करंट वैल्यू कहलाती है। नाउ ये जो सेम कोड मैंने लिखा है इसको मैं कॉपी करूँगा, मैं ठीक यहाँ पे आऊँगा एंड then मैं पेस्ट कर दूंगा। Nothing fancy, it just I guess मैंने यहाँ पे एक एक्स्ट्रा कर्ली ब्रेसेस में भूल गया। And instead of set from currency I will go with set to currency and from currency को मैं टू करेंसी में कन्वर्ट कर दूंगा। So this is it. So we are done with our React part also, जहाँ पे हमने एक स्टेट वेरिएबल क्रिएट की with help of use state hook and then हमने अमाउंट बेसिकली यूजर क्या टाइप कर रहा है उसकी वैल्यू गेट की, देन फ्रॉम करेंसी किसको वो uh, कौन से पैसे बेसिकली वो बताना चाह रहा है एंड किस करेंसी टू करेंसी में कन्वर्ट करने की वो कोशिश कर रहा है। सो, अब अगर मैं यहाँ पे चलता हूँ, रिफ्रेश करता हूँ, we have something and that is is loading, okay fine. फिलहाल अभी वो बेसिकली इसके कारण हो रहा है, बट इसको मैं कमेंट करके रख दूंगा तो अब कोई प्रॉब्लम नहीं, मेरा uh, सब डेटा एकदम परफेक्ट है। मैं बस दिखाना क्या चाहता हूँ, कंपोनेंट पे अगर मैं आप चलूँगा इस जगह पे, है ना, we have a app and आप बहुत क्लियरली देख सकते हो here we have this particular zero U S D.
लेट से मैं लिख देता हूँ hundred and and boom guys see ये देखो मेरा ये अपडेट हो गया ना, हंड्रेड यूएसडी है, आईएनआर है। लेट से मैं यहाँ पे यूरोप एंड यहाँ पे मैं ऑस्ट्रेलियन डॉलर कर देता हूँ एंड uh, ठीक है, या परफेक्ट सी अपडेट हो गया। ये देखो hundred European and then Australian dollar. तो डेटा तो मुझे मिल रहा है, डेटा मुझे मिल गया, बस मुझे क्या करना है, अब API को कॉल करना है जब भी कोई इस पर्टिकुलर बटन पे करेगा क्लिक। अब इस बटन पे जब भी करेगा कोई क्लिक तो we need to fire the onClick event and handle, ठीक है, I guess currency spelling mistake हुई है यहाँ पे, ठीक है। ये जो हैंडल currency converter है इसको मैं टॉप पे चलूँगा, कॉन्स्ट हैंडल currency converter इस तरीके से डिफाइन करके मैं छोड़ दूँगा। सी इतना ज़्यादा सिंपल है। बट अब यहाँ पे ना मैं डायरेक्टली जब हम इस बटन पे क्लिक करें, मैं API को कॉल नहीं करना चाहता, React में होते तो यूज इफेक्ट हुक बहुत कुछ लगता, बट यहाँ पे बहुत ईजी है। नाउ अब हम finally React Query basically TanStack Query की मदद से API को कॉल करने वाले हैं एंड इस तरीके से कि जब भी फर्स्ट टाइम में पेज लोड हो तो API कॉल ना हो, वो तभी कॉल हो जब मैं इस बटन पे क्लिक करूँगा या इस फंक्शन को कॉल करूँगा। एंड वो भी एक ऑसम चीज़ है कि यार इतना ईजी, ठीक है, आप देखना ध्यान से कैसे। So to fetch the data, ठीक है, with the help of React Query कैसे होता है, we need to use the use query hook, ठीक है। मैं अगर यहाँ पे चलता हूँ, ठीक है, मुझे कोई सजेशन नहीं आ रहा है, it's fine, but I know it's a use query hook, ठीक है, and that is nothing but from at the rate TanStack React Query, simple. अब ये जो यूज क्वेरी है guys, it accept basically parenthesis के अंदर we need to pass an object जिसमें मिनिमम दो प्रॉपर्टीज आपको पास करनी ही पड़ती है, ठीक है, and that is nothing but first is your query key and आपको उसको एरे बना के नाउ यहाँ पे जो करेंसी uh, है ये अब आपका एक यूनिक की है जिसके बेस पे आप डिफाइन कर रहे हो कि कौन से क्वेरी को आप फायर करना चाह रहे हो या रिप्रेजेंट कर रहे हो सिंपल वर्ड में, ठीक है। And then we need to pass the query function, या this is the query function. अभी यहाँ पे अब आपको उस फंक्शन को कॉल करना है जहाँ से आप डेटा को फैच करना चाहते हो। And in our case we have already created that function and that is currency converter, already export भी मैं कर चुका हूँ, तो मैं उसको यहाँ पे पास करना चाहूँगा। अब मैं पास करके कोई मुझे कुछ मिलने वाला नहीं है गाइस। देखो आप डायरेक्टली इस तरीके से पास नहीं कर सकते because एक चीज़ तो क्लियर है, यहाँ पे ये तीन डेटा जो है ना बेसिकली थ्री पैरामीटर्स वो एक्सपेक्ट कर रहा है इस उम्मीद में कि कब इसको कॉल किया जाएगा, कब मुझे ये तीन डेटा मिलने वाला है। So that's why if you want to pass कोई भी आर्गूमेंट्स तो it's always prefer यहाँ पे जैसे हम नॉर्मल ऑब्जेक्ट में भी करते हैं कि आपको इस तरीके से फैट एरो फंक्शन यूज़ करना है ताकि ये बार बार आ, आ, क्या कह सकते हैं आपका वो इन्फिनिट लूप पे ना चला जाए। That's why इस तरीके से यहाँ पे अब आप वो पास कर दो ना। We have a from currency, we have a to currency and then we have a amount, this is it. अब ये जो पर्टिकुलर पार्ट है control and then space and उसको भी हमने कर ली यहाँ पे इंपोर्ट, राइट। अब यहाँ पे एक चीज़ है बहुत important and that is enabled. Enabled का वैल्यू में अगर आप ट्रू लिखते हो तो it means for the very first time ये डेटा फेच करके आपके लिए ऑलरेडी रेडी रखा रहेगा एंड then बाकी सब कुछ जो भी डेटा आता है वो हम कैश से ले सकते हैं। बट मेरे केस में तो जब तक मैं इस बटन पे क्लिक नहीं करूँगा ना तब तक डेटा मुझे नहीं चाहिए, तो मैं मुझे फर्स्ट टाइम से लेना देना नहीं, मुझे डेटा को फॉल्स यहाँ पे रखना पड़ेगा। अब ऑब्वियसली आपके मन में आ रहा होगा यार ये सारे डेटा मुझे कहाँ मिलने वाला है, फंक्शन को कॉल तो कर दिया बट इसका डेटा कहाँ मुझे मिलेगा, तो वो भी आपको टेंशन नहीं लेना है। मैं डायरेक्टली डिस्ट्रक्चर कर रहा हूँ एंड then data. तो ये जो डेटा वाली जो प्रॉपर्टी है इसमें अब आपने ये फंक्शन जब कॉल की तो उसका जो भी आउटपुट होगा वो यहाँ पे मुझे मिल चुका है। मुझे साथ ही साथ ये भी है कि जब तक ये डेटा वो फेच कर रहा है तो उस बीच हम लोडिंग स्टेट को टैकल करते हैं एंड एरर स्टेट भी टैकल करते हैं ताकि कहीं कुछ गड़बड़ ना हो जाए। तो वो भी ये बाय डिफॉल्ट देता है। इज लोडिंग में आपका वो पूरा लोडिंग स्टेट आ गया। We have a is error also and साथ ही साथ we have a error also. इतना लिखने से आपका काम हो चुका है। अब ये जो इज लोडिंग का कोई पंगा हमें रहेगा नहीं, एरर का कोई पंगा अब हमें है नहीं, बचा our data. तो मैं एक काम करूँगा, इस डेटा को मैं कन्वर्टेड अमाउंट कर देता हूँ। यहाँ पे कन्वर्टेड अमाउंट में मैं इस तरीके से एक इसको एलायस नेम जो है मैं असाइन कर रहा हूँ, सिंपल, ठीक है, ऑलराइट। अब यही जो कन्वर्टेड नेम है, कन्वर्टेड नेम बेसिकली या नंबर, वो यहाँ पे मुझे मिलेगा। ये जो है ना, ये आपका कन्वर्टेड वाली वैल्यू है। तो हम गाइस यहाँ पे चलते हैं एच आर बेसिकली एक लाइन, एंड यहाँ पे मैं कंडीशन रखने वाला दैट इज मेरा ये जो कन्वर्टेड, कन्वर्टेड अमाउंट जो है अगर इसकी वैल्यू रहेगी देन एंड देन ओनली मुझे एच टू में वो डेटा को डिस्प्ले कराना है कुछ इस तरीके से, ठीक है। एंड आई गेस इसकी मुझे कोई नीड नहीं है, या दिस इज इट। तो कन्वर्टेड अमाउंट की वैल्यू रहेगी then and then only amount जो भी है, लेट्स से टेन फ्रॉम मतलब USD dollar, ten USD dollar will be equal to जो भी converted amount dot to fix मैंने कर दी यहाँ पे, मतलब after decimal will only get two numbers, let's say one, sorry not one, ten USD dollar will be equal to eight forty one I N R, two currency की वैल्यू कुछ इस तरीके से हो रहा है। एंड साथ ही साथ जब इतना हो ही गया है तो <laughs> इसी के नीचे मैं चल के एरर भी रख देता हूँ कुछ इस तरीके से, है ना, जिसमें एरर मैंने ऑलरेडी टॉप पे दिखा है, error is loading, fetching, caching, सब कुछ बाय डिफॉल्ट हमें यूज़ क्वेरी दे रहा है, बेसिकली React Query. तो an error occurred, error dot message, इतना ज़्यादा सिंपल है and we are almost done, right. मैं अगर यहाँ पे चलता हूँ इस जगह पे तो प्रॉब्लम मुझे, मैं आपको बताता हूँ क्या दिखाएगा। ये बता रहा है कि नो क्वेरी क्लाइंट सेट, या सी जब भी आप React Query use करते हो तो भाई कैसे? तो उसका सिंपल मतलब ये कि अब आपने यूज़ क्वेरी तो आप यूज़ कर रहे हो, बट ये बाकी हर एक एप्लीकेशन में आपको इसका यूज़ करना है। ये जो यूज़ क्वेरी इसकी पावर आपको हर एक एप्लीकेशन में चाहिए, हर एक बेसिकली कंपोनेंट या फाइल पे, एंड वो आपको फ्री में तो देगा नहीं ना। सो that's why क्या करना पड़ता है, हमारा ये जो मेन वाला जो फाइल है यहाँ पे चल के मुझे मेरे एप्लीकेशन को रैप करना होगा इनसाइड अ टेंस्टैक क्वेरी, ताकि हमारे एप्लीकेशन टेंस्टैक क्वेरी की कोई भी प्रॉपर्टीज हो, मेथड्स हो, उसको एक्सेस कर सके। And for that we have something called provider, या I think is it या क्वेरी क्लाइंट प्रोवाइडर, ठीक है, इसको आपको रैप करना है। एंड यहाँ पे एक और चीज़ बोला था उसने, क्वेरी क्लाइंट नहीं मिल रहा है, यहाँ पे ना आपको क्लाइंट पास करना है एंड इसके अंदर वो क्वेरी क्लाइंट आपको पास करनी है। सो, वो अब आपको कैसे मिलेगा वो बताता हूँ। उसके लिए we need to create an instance of something called query client. ये देखो यहाँ से मुझे क्वेरी क्लाइंट मिलता है, इसका जो इंस्टेंस है वो मैं क्रिएट करूँगा एंड uh, इसी तरीके से करते हैं। और कैसे करेंगे ना, कॉन्स्ट यहाँ पे आप डायरेक्टली लिख दीजिए क्लाइंट, दिस इज इट. तो ये जो क्लाइंट है इसको कॉपी करके आप यहाँ पे पेस्ट कर दीजिए, सिंपल इतना। अगर ये क्लाइंट क्लाइंट आपको थोड़ा सा डाउट आ रहा है तो आप इसको इस तरीके से क्वेरी एंड then client भी, हालांकि ये तो कांस्टेंट वेरिएबल का नाम है, आप कुछ भी लिख सकते हो, बट आपके लिए भी ईजी हो जाएगा। देखो query client and query client provider को मैंने गेट की, यहाँ पे इंपोर्ट किया। We need to wrap basically query client provider हमें मिलता ही मिलता है, जैसे ऐप प्रोवाइडर हम रैप करते हैं जब हम कॉन्टेक्स्ट API के साथ खेलते हैं, ऐसे राउटर के टाइम में भी होता ही है। तो क्लाइंट के अंदर ही हमने पास कर दिया, दिस इज इट. इतना अगर आप कर देते हो तो देखो मुझे डेटा आ रहा है। मैं इंस्पेक्ट पे चलना चाहूँगा, कंसोल पे ओवर here, amount let's say ten European, ठीक है यूएसडी ही रहता हूँ ना, किस लिए कुछ करना, कन्वर्ट में कर रहा हूँ। तो गाइस द मोमेंट मैंने कन्वर्ट पे क्लिक की, कुछ नहीं हुआ। अब कन्वर्ट पे तो मुझे इस पर्टिकुलर फंक्शन को कॉल करना है एंड वो जो मेरा पर्टिकुलर फंक्शन है वो तो ऑलरेडी यहाँ पे हो चुका है यूज। तो अब मैं इस फंक्शन को बेसिकली इस क्वेरी को मैं कैसे फायर करूँ, ये क्वेरी फंक्शन को, तो उसके लिए गाइस एक ऑसम है, यहाँ पे हमें एक मेथड देता है बेसिकली एक प्रॉपर्टी that is refetch, ठीक है। अब आपको कुछ नहीं करना है, जब भी इस बटन पे आप करोगे click, we need to refetch, बस आपको ये रिफेच फंक्शन को कॉल करना है, दिस इज इट, इतना ज़्यादा सिंपल। एंड हम यहाँ पे थोड़ा सा एक कंडीशन लगा देते हैं कि इफ़ हमारा ये जो अमाउंट है if it's greater than zero then and then only आप ये फंक्शन को रिफेच कर सकते हो, राइट। सिंपल, देखो ना कितना ईजी है। आपके माइंड में डाउट आया होगा कि शायद मुझे इसको कहीं तो भी स्टोर करना पड़ेगा एंड देन उसको मुझे यहाँ पे कॉल करना है ड्यूरिंग बटन क्लिक्ड, बट नहीं, बाय डिफॉल्ट एक रिफेच हमें देता है, ये प्रोवाइड करता है एंड उसको कॉल करते ही हमारा काम हो जाएगा। सिंपल, ये रिफेच मेथड इसलिए काम आता है, बार बार आप इसको रिफेच कीजिए, वापस से फेच करने के लिए कहिए, राइट। सो यहाँ पे मैं चलूँगा, लेट्स से दस एंड मैं कन्वर्ट पे क्लिक कर दिया। द मोमेंट मैंने क्लिक की तो आप देखो डेटा तो मुझे बराबर आ गया, डेटा मुझे बराबर आ रहा है। देखो स्टेटस 200 है, वी हैव दिस डेटा। अब ये डेटा को मैं फर्दर डिस्ट्रक्चर करता हूँ। यहाँ पे आप बहुत चीज़ देख सकते हो, base code, conversion rate and then conversion result. तो ये जो कन्वर्जन रिजल्ट है ये है हमारा एक्चुअल कन्वर्टेड अमाउंट या डेटा जो मुझे डिस्प्ले कराना है। तो ये जो कन्वर्जन रिजल्ट है इसको मैं कर लेता हूँ कॉपी। अब यहाँ पे मैं चलूँगा, मैंने कहा याद है अब मैंने कहा था कि एट द एंड में मैं एक चीज़ बताऊंगा एंड that is वो अब यही है, return, we need to return a data, right. आप कोई फंक्शन कॉल करो एंड कुछ रिटर्न नहीं करो कैसे चलेगा। So, uh, we have a response dot data and या this is it, conversion result. तो रेस्पॉन्स डॉट डेटा के अंदर जो कन्वर्जन रिजल्ट था उसको मुझे रिटर्न करना है एंड अब मुझे सिर्फ और सिर्फ वो वैल्यू वहाँ पे मिल, मिलेगी, ठीक है। या जब भी इस फंक्शन को कॉल करूँगा सिर्फ मुझे वो वैल्यू मिलेगी जो कि डेटा के अंदर मुझे मिलने वाला है। तो वो मेरा कन्वर्टेड अमाउंट के अंदर आ चुका है एंड उसकी वैल्यू अगर होगी तो मुझे यहाँ पे मिलेगा वो। फंडा इतना ही है, सिंपल सा। Let's go with ten and मैं इस पर क्लिक करता हूँ। So three two one and boom guys, see मेरा काम हो गया। सो कितनी ईजिली आप देख सकते हो with the help of React Query हमने ये ऑसम live exchange rate मैं आपको करके ये बता रहा हूँ। लेट्स से यूरोपियन, मैं क्लिक करता हूँ तो देखो ten European will be equal to इतना इंडियन रुपीज़ है ना। तो आ, आ, कितना होता है देखे तो ज़रा, ten European dollar, I mean ten European euro, basically euro will be equal to ten dollars, ten point eight one dollar. मतलब यूरोपियन करेंसी जो है वो बड़ी है अमेरिकन डॉलर से, तभी तो सिर्फ इसका दस रुपया अमेरिका में वो दस रुपया एंड एट्टी वन पैसे हो जाते हैं, ठीक है। सो या दिस इज इट, आज इस वीडियो के लिए इतना ही। एंड अगर आप API में थोड़ा बहुत कुछ गड़बड़ कर देते हो, राइट, लेट्स से यहाँ पे मैं एक सी भूल गया, अब मैं इसको एक बार रिफ्रेश करूँगा एंड, uh, कन्वर्ट करने की कोशिश, तो बाय डिफॉल्ट आप देख सकते हो कि कन्वर्टिंग दिखाया, दिखाया जा रहा है and name not resolve, basically तीन बार चलता है। एंड उसके बाद ये बेसिकली देखा React Query की इतना ऑसम है, ये कोशिश कर रहा है नहीं शायद मुझसे कुछ गलती हो गई क्या, फिर कोशिश की, बेसिकली तीन बार कोशिश करने के बाद जाके नहीं यार कुछ तो गड़बड़ हो रहा है, तो नेटवर्क एरर आ गया। यहाँ पे जो भी हो बट आपको पता चल गया कि एरर को हम डायरेक्टली डिस्प्ले करा रहे हैं एंड कितना ज़्यादा ये ऑसम है। सो गाइस इसका जो सोर्स कोड है मैं बिल्कुल फ्री में आपके साथ शेयर करने वाला हूँ नीचे डिस्क्रिप्शन एंड कमेंट सेक्शन में। तो आई होप वीडियो बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगा। मैंने आपको यहाँ पे पूरा एसिंक पूरा मैंने आपको कैसे React Query के साथ एंड React के साथ आप खेल सकते हो, इतना ऑसम प्रोजेक्ट बताया। हाँ ये जो API की है प्लीज़ आप अपना API की यूज़ कीजिएगा क्योंकि बिल्कुल लिमिटेड है वो। बट मैं आज इस वीडियो में जो आपको सिखाना चाहता था कि नाउ कभी भी डेटा फेच करना हो गो विथ React Query या टेन स्टैक क्वेरी, ठीक है। सो, इंटरव्यू में पूछ सकते हैं गाइस, बहुत प्रोबेबिलिटी है। सो गाइस वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, दोस्तों के साथ भर भर के शेयर। एंड मैं चाहता हूँ अपनी ज़िंदगी का मुझे एक मिनट दीजिए, कमेंट करके बताइए आपको कैसा लगा।
क्या इसमें आप कुछ और इंप्रूवमेंट देखना चाहते हो या कुछ और चीज़ें आप एड ऑन कराना चाहते हो, तो let me know in the comment section. And we are very close to five not seven lakh subscriber, <laughs> ठीक है। तो, अ, अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ कीजिएगा। एंड राइट साइड में एक रेड कलर का बेल आइकन एक घंटी दिखाई देगा, उसको आप हिट कीजिए ताकि आप डेली ऐसे ऑसम वीडियोस को मिस ना करें। And let me tell you one thing guys, आगे और ऑसम वीडियोस आने वाले हैं एंड मैं नहीं चाहता कि आप उसको मिस करें। सो मिलता हूँ मैं अब आपको next time. Till then guys, thank you so much, take care.